मानव हृदय के कार्य। अशुद्ध रक्त में ऑक्सीजन कम होती है और कार्बन डाइऑक्साइड अधिक होती है और शुद्ध रक्त में पूर्ण ऑक्सीजन होती है। एक बड़ी नस शिरा नसों के माध्यम से अशुद्ध या विऑक्सीजनित रक्त को शरीर के सभी हिस्सों से इकट्ठा करती है और दायां आलिंद को खाली कर देती है। फेफड़ों से एक ही समय में नस में बायां आलिंद ऑक्सीजन से रक्त लाता है। इस समय हृदय के सभी चार कक्ष आराम कर रहे होते हैं। फिर कोष्ठ और अशुद्ध रक्त दायां आलिंद से प्रवेश करते हैं और बायां आलिंद से शुद्ध रक्त बाएँ निलय में प्रवेश करता है। हृदय के भीतर वॉल्व रक्त को वापस बहने से रोकते हैं। अगले निलय काम करते हैं, जबकि कोष्ठ आराम करते हैं। रक्त शुद्ध होने के बाद दो फुफ्फुस धमनियों के माध्यम से दाएँ निलय से फेफड़ों को जाता है। बाएँ निलय से ऑक्सीजन से भरपूर रक्त पंप होकर बड़ी धमनी में जाता है, जिसे महाधमनी कहते हैं। यह ऑक्सीजनित रक्त शरीर के सभी हिस्सों में वहन करता है। नसें अशुद्ध रक्त हृदय को लाती हैं और धमनियाँ उन्हें शुद्ध करके हृदय से दूर ले जाती हैं। लेकिन यहाँ दो अपवाद हैं। फुफ्फुसीय धमनी अशुद्ध रक्त वहन करती है और फुफ्फुसीय शिरा शुद्ध रक्त वहन करती है।